पंद्रा जून दो पहर दो बजे गल्वान घाटे हिमालाई की उचाईयों पर भारतिय सीमा का एक सुधूर वीरान इलाका कॉर्पल एहमद बेस को खबर देते हैं कि फॉवर्ट पोस्ट से जंडा नदारत है सो देखिए वहाँ और भी है परवतों पर उस दिन फॉची कमांडोस अखेले नहीं थे दुश्मन सैनिकों ने गिर्ट के पत्थरों की आज लेकर फॉची यूनिट पर धवा बोल दिया स्कॉर्ट थ्री का भारतिय शेयत्र गुस्पाटियों से सामना हुआ रिपीट स्कॉर्ट थ्री का दुश्मन उते सामना हुआ लेटनेंट सिंकी पेट्रोल थ्री टीम को जिस आखरी विरोधी का सामना करना पड़ा वो थे भूस खलन से किरे पत्थर और चट्टा और थे अंधेरा अचा गया छे गंटे बाद जब लेटनेंट सिंकी आँख खुली तो उनका सर चक्रा रहा था पहाड से हुई पत्थरों की उस बोचार से खरोचों और घावों के साथ उनके सर पर भी चोटाई थी अहमद धिलो प्रवी फिर भी उनकी हालत उन दोनों फौजी भाईयों से बैतर थी जो उनके पास बर्फ में शहीर हो चुके थे कम से कम वो जिन्दा तो थे भारतिय सेना बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फौजी कभी पीछे नहीं हटता ये लड़ाई ऐसे खत नहीं होगी मैं ऐसा होने ही नहीं दूँगा बहादुरी भाईचारे और भारत के लिए फौजी